तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप और आपके पेट्स दोनों ही काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपका डॉग कोई भी प्रकार की medicine है, चाहे वो फीवर की है, डिवॉर्मिंग की है या और भी कोई medicine है, वो नहीं खाता है, अगर वो medicine आ, वो medicine खाने में आनाकानी करता है, दिक्कत करता है, तो आप उसको किस तरीके से medicine खिला सकते हो। क्योंकि जो medicine होती है उसमें अलग से एक स्मेल होती है, जिस वजह से हमारा जो डॉग है वो उस medicine को नहीं खाता है। क्योंकि हमारा जो डॉग होता है उसकी स्मेलिंग सेंस, उसकी सूंघने की ताकत बहुत ज़्यादा होती है और वो समझ जाता है कि जो medicine है ये काफ़ी ज़्यादा गंदी महक रही है, इस वजह से वो इस medicine को नहीं खाता है। तो वो कौन से तरीके हैं जिसको अपना कर आप अपने dog को वो medicine खिला सकते हो और उसका कोई भी ट्रीटमेंट घर में कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। बस आप इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा दोस्तों, आपको सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। और इस वीडियो को देखने के बाद आप कोई भी प्रकार की medicine, किसी भी प्रकार की medicine जैसी भी है, वो medicine अपने dog को ईजिली खिला पाओगे और जो भी उसकी बीमारी है उसको डायग्नोस करके उसका ट्रीटमेंट ईजिली कर पाओगे। दोस्तों चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि मैं किचन में आ गया हूं और यहां पर मैंने एक गंजी लिया जिसमें कि मैंने पानी रख दिया है और इसमें मैं अंडे को उबालने वाला हूं। जी हां दोस्तों, मैं अपने Dabbu को बॉइल्ड एग देने वाला हूं। आप अपने dog को कभी भी कच्चा अंडा देने की कोशिश ना करें क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है। दोस्तों मैंने यहाँ पर दो अंडे को बॉइल्ड करने के लिए रखा हुआ है और इस अंडे का मैं येलो वाला पार्ट यानी कि जो हमारा येलो योक है उसको मैं यूज़ करने वाला हूँ medicine खिलाने के लिए। बस आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, आप सब समझ जाएंगे। अब मैं गैस को चालू कर लेता हूँ और इस गैस पे अंडे को उबालने के लिए रख देता हूं। दोस्तों आपको बस इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना है कि आपको जो अंडे उबालना है, आपको जो अंडे बॉईल करना है उसको ज़रूरत से ज़्यादा बॉईल करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको थोड़ा सा ज़्यादा ही बॉईल करना है। मान लीजिए कोई अंडे को आप पाँच मिनट बॉईल करते हो तो इसको आपको दस मिनट तक बॉईल करना है। इसका रीज़न आपको आगे पता चल जाएगा। दोस्तों जब तक हमने गैस में अंडे को उबालने के लिए रख दिया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरे Dabbu का खाना है जो कि उसने नहीं खाया है। अब मैं आपको वो कंडीशन बताने वाला हूँ जब आपको डॉक्टर या वेट ने बोला है कि आपको अपने dog को जो medicine है वो खाने में मिला के देनी है और आपका डॉग खाना नहीं खा रहा है। अब आपको अपने dog को कैसे खाना खिलाना है, तो मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आपको अपने dog को कैसे खाने में मिला के medicine खिलानी है और आपका डॉग कितने आराम से खा लेगा। बस आप वीडियो को ध्यान से देखते रहो, आप सब समझ जाओगे। आप देख सकते हो वीडियो में कि मेरा Dabbu देख लिया है कि मैंने इसमें medicine मिलाई है तो वो खाने से कैसे दूर भाग रहा है, मतलब कि खाने को इग्नोर कर रहा है। मैं चाह के भी उसको ये खाना नहीं खिला पाऊंगा। तो अभी आप देखोगे लेकिन कुछ समय बाद कि मेरा Dabbu इसी खाने को कैसे पूरा फिनिश कर देगा। साथ ही साथ जो मैंने इसमें medicine मिलाई है वो भी वो कितने आराम से खा लेगा। अभी मैंने खाना नीचे रख दिया तो आप देखो वो कितने आराम से बैठ गया, यानी कि उसने देख लिया है कि मैं उसको खाना नहीं खिला रहा हूँ तो वो आराम से बैठ गया है। यहाँ दूसरी ओर हमारे अंडे भी बॉयल हो गए हैं और मैं थोड़ा सा और इसको गर्म करूँगा। दोस्तों अपने dog को आप ये मत सोचिएगा कि सिर्फ गोली खिलानी है, medicine खिलानी है तो हम उसको कच्चे अंडे दे दें। नहीं दोस्तों, आपको अपने dog को किसी भी हालात में, किसी भी कंडीशन में कच्चे अंडे नहीं खिलाने हैं। ये उसके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होंगे। और यदि आपका डॉग थोड़ा बीमार है और आप उस समय अपने dog को कच्चे अंडे खिलाते हो तो फिर उसकी जान पर भी बन आती है। तो आप ध्यान रखिएगा, आपको अपने dog को कच्चे अंडे नहीं खिलाना है, केवल आपको बॉइल्ड एग ही खिलाने हैं। दोस्तों करीब करीब 10 से 12 मिनट हो गए हैं और जो हमने गैस पे अंडे को उबालने के लिए चढ़ाया था वो भी अब काफ़ी अच्छे तरीके से बॉइल्ड हो गए हैं। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि अब मैं अपने dog ko medicine देने वाला हूँ जो मुझे डॉक्टर ने दी थी। मुझे डॉक्टर ने बताया था कि जो उन्होंने मुझे medicine लिखी है उस medicine को मुझे चार भागों में तोड़ना है और उसी में से एक भाग मुझे अपने dog को देना है। तो वही चीज़ मैं कर रहा हूँ। मैंने medicine को चार भाग में तोड़ा और जो एक भाग मुझे अपने dog को देना था मैंने उसे बारीक बारीक तोड़ लिया है। बारीक बारीक आप बोल सकते हो पीस लिया है। आप वीडियो में देख सकते हो कि मैंने उसको हथौड़ी की सहायता से कैसे बारीक बारीक कर लिया है, बिल्कुल एकदम पाउडर की तरह। अब मैं इसको किसी भी खाने में इजीली मिला सकता हूँ, तो आप भी ऐसे ही कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा कि अब आप देख सकते हो कि जो हमने अंडे को उबाला था अब मैं उसको ले आया हूँ और मैं उसको अच्छे तरीके से छील लेता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने आपको स्टार्टिंग में क्यों बताया था कि आपको जो अंडा है उसको ज़रूरत से ज़्यादा बॉयल करना है, क्योंकि अंडा छिलेगा काफ़ी अच्छे तरीके से यदि आप उसको ज़्यादा बॉयल करोगे। और दूसरी चीज़, ज़्यादा बॉयल होने की वजह से चाहे उसका वाइट पोर्शन हो चाहे उसका येलो पोर्शन हो, वो पार्ट जो होता है वो बहुत ही ईजिली मैश हो जाएगा, बहुत प्यारे तरीके से मैश हो जाएगा। और यदि आपको किसी चीज़ में उसको मिलाना है, किसी चीज़ को उसके साथ ऐड करना है, तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से उसके साथ मिक्स हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो वीडियो में मैंने आपको सब बताया है। जिस medicine को हमने अभी बारीक बारीक तोड़ा था अभी हमने उसी में येलो वाले पार्ट को मिला दिया है। मैंने आपको अंडा ज़्यादा उबालने के लिए बस इसीलिए कहा था क्योंकि ज़्यादा बॉइल्ड एग जो होता है वो आसानी से किसी भी चीज़ में मैश हो जाता है, मिल जाता है। तो ज़्यादा अंडा उबलने के कारण मैं कितने अच्छे तरीके से दवाई को इसमें मिला पा रहा हूँ, तो आप भी ज़्यादा ही अंडा को उबालिएगा। तो अब मैं इसमें अंडे को अच्छे तरीके से मिला देता हूँ ताकि जो हमारा dog है वो इसको ईजिली खा ले। और जो गरम-गरम अंडा है उसका जो येलो येलो पार्ट है उसकी इतनी अच्छी स्मेल आती है कि जो हमारा dog है वो उसको ईजिली खा लेगा और उसको दवाई की महक पता नहीं चलेगी। अब आप देख सकते हो वीडियो में मैंने कितने अच्छे तरीके से इसको मैश कर दिया है। तो चलिए अब हम इसको अपने dog को खिला देते हैं। तो हमारा Dabbu इसको कितने प्यारे तरीके से खाया। जैसे ही मैंने इसको रखा बस उसने पूरी दवाई सफा चट्ट कर दी, वरना ऐसे में मैं तो खिलाता रह जाता और जो मेरा Dabbu है वो इस medicine को नहीं खाता। लेकिन जो अंडे वाला रास्ता था वो बहुत ही अच्छा था और मेरा Dabbu ने इसको आसानी से खा लिया है। तो आप भी इसको ट्राई कर सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि यदि आपको डॉक्टर ने या वेट ने बोला है कि जो medicine है वो आपको अपने dog को खाने के साथ देनी है, खाने के साथ मिला के देनी है, उस कंडीशन में आप क्या करोगे। तो देखो दोस्तों मैंने उस खाने को लेके आ गया है जो मेरे Dabbu ने बचाया हुआ था और उसने इस खाने को बिल्कुल भी नहीं खाया है। तो मैंने इसमें medicine मिलाई थी। अब मैं इसमें जो हमारा अंडा होता है, आप चाहो तो येलो वाला पार्ट भी डाल सकते हो या फिर वाइट वाला पोर्शन भी मिला सकते हो। मैंने इसमें वाइट पोर्शन को मिलाया हुआ है। मिलाया क्या दोस्तों, मैंने इसमें वाइट वाले पोर्शन की सिर्फ टॉपिंग करी है।
आप चाहो तो इसमें येलो वाला पार्ट भी डाल सकते हो। उसको आपको ऊपर ऊपर मिला देना है, जिससे कि आपका जो डॉग है उसको दवाई की गंध बिल्कुल भी नहीं आएगी, केवल उसको अंडे की महक आएगी और आपका जो डॉग है वो इसको ईजिली खा लेगा। अब आप देख सकते हो कि मेरा Dabbu है उसने भी दवाई वाला खाना कितनी आसानी से खा लिया, जबकि मैंने इसमें केवल जो सफ़ेद वाला पार्ट था अंडे का वो ऊपर ऊपर ही मिलाया है। तो आप भी इसको आप ट्राई कर सकते हो, जो कि काफ़ी यूज़फुल है, काफ़ी कारगर है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए आपके घर में नॉनवेज नहीं आता है, आपके घर में नॉनवेज अलाउ नहीं है, उस कंडीशन में आप क्या करेंगे। तो दोस्तों उस कंडीशन में आप दो चीज़ें कर सकते हैं। मान लीजिए आपके घर में नॉनवेज नहीं आता है तो दोस्तों आप मीठा का सहारा ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मीठा यानी कि स्वीट्स आप अपने dog को जो medicine है वो मीठे के साथ दे सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा मीठा ले लेना है, उसमें आपको medicine को मिला देना है बारीक पीस के, तो आपका dog उसको ईजिली खा लेगा, क्योंकि हमारे dog को मीठे की महक काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। दूसरी चीज़, अगर आपको मीठा भी नहीं खिलाना है तो जो दूध होता है उसके ऊपर की मलाई जमती है, उसके साथ भी आप अपने dog को खिला सकते हो। तो ये तीन चीज़ है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई हैं। इनके सहारे आप अपने dog को जो ज़्यादा महक से महक वाली गोली होती है वो भी ईजिली खिला दोगे, और जो medicine की गंध होती है वो आपके dog को परेशान नहीं करेगी, और आप जो दवाई चाहो वो अपने dog को दे सकते हो और ईजिली उसको ठीक कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो अंडे का येलो वाला पार्ट है उससे आप अपने dog को medicine खिला सकते हो। साथ ही साथ यदि वो कोई medicine ऐसी है कि वो खाने के साथ देनी है, कि आपको खाने में मिला के वो medicine देनी है, तो आप वैसे भी दे सकते हो, जो कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। इसके बाद यदि आप कहाँ अंडे नहीं आते हैं, आपके यहाँ नॉनवेज मना है, नॉनवेज आप लोग नहीं खाते हैं, वेजिटेरियन है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप मीठा यानी कि कोई भी स्वीट्स ले सकते हैं और थोड़ी बहुत मात्रा में उसमें medicine मिला सकते हैं। देखिए दोस्तों, मीठा हमें अपने dog को नहीं खिलाना चाहिए, ये बात मैं जानता हूँ, लेकिन आप इस बात को ध्यान रखिए कि कभी-कभी मीठा हम दे सकते हैं, क्योंकि हमको सिर्फ medicine खिलानी है तो हमें सिर्फ दो टाइम मीठा देना है। तो आप थोड़ा-थोड़ा मीठे में जो आपका स्वीट्स होता है, मीठा होता है, उसमें medicine मिलाकर आप दे सकते हैं। तीसरी चीज़ दोस्तों, अगर आप मीठा भी नहीं देना चाहते हैं तो दूध होता है, तो दूध के ऊपर की जो मलाई जमती है, आप थोड़ी सी कटोरी में मलाई को निकाल लीजिए और जो medicine है वो उसमें मिला दीजिए और फिर अपने dog को खिला दीजिए। तो ये तरीके हैं जिसकी वजह से, मतलब ये जो तरीके हैं इसको अपना कर आप अपने dog को वो medicine खिला सकते हो। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर देना।